Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So West Bengal State Eligibility Test 2023 Paper 1 के फाइनल प्रिपरेशन के लिए आज हम Research Aptitude के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, यही वो क्वेश्चंस हैं जो कि अपकमिंग एग्जामिनेशन में ज़रूर एज इट इज़ पूछे जाएंगे। तो आप सभी के लिए ये सीरीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप हर एक क्वेश्चन को डिटेल में यहाँ पर समझिएगा।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए पेपर वन प्रिपरेशन पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसमें आप आसानी से 75 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप एक स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करते हो। एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इसमें हम कंप्लीट पेपर वन के Full Syllabus Video Lectures आपको देते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाने की मैं श्योरिटी देती हूँ। साथ ही Full Syllabus नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। Full Syllabus मॉक टेस्ट में आपको 60 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लैंग्वेजेस में एंड इसमें से as it is questions exam में आते हैं। एंड ये मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली आप लोग एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हो। एंड साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ये सभी क्वेश्चंस रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 2000 रुपए। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा। एंड इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो सिलेबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स भी मिल जाते हैं। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डेफिनेटली 6 महीने के अंदर अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में यही कोर्स मदद करेगा। सो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो।
सो Research Aptitude में सबसे पहला क्वेश्चन है, given below are two statement. Statement 1 में कहा गया है in research null hypothesis when rejected offers the scope for accepting the alternative और सबटेंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस। सो यहाँ पर आपको पता है कि हाइपोथेसिस का मतलब होता है परिकल्पना करना और उसके दो प्रकार होते हैं, नल हाइपोथेसिस और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। तो पहले स्टेटमेंट में बोला गया है कि नल हाइपोथेसिस को यानी कि शून्य परिकल्पना को जब हम रिजेक्ट कर देते हैं तो ये एक ऑफर एक स्कोप आ जाता है for accepting the alternative hypothesis, यानी कि अगर एक को रिजेक्ट करेंगे तो दूसरे को एक्सेप्ट करने का यहाँ पर स्कोप बढ़ जाता है। दूसरी स्टेटमेंट बोलती है when the null hypothesis is rejected there will be chance for committing a beta rather than alpha error. So hypothesis testing के दौरान दो प्रकार के एरर होते हैं, बेटा और अल्फा। तो इसमें कहा है जब हम इसको रिजेक्ट करते हैं तो अल्फा की जगह, सॉरी बेटा की जगह यहाँ पर अल्फा एरर को कमिट करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सो करेक्ट आंसर पे जाने से पहले आपको बताती हूँ हाइपोथेसिस यानी कि परिकल्पना क्या होता है। ये किसी भी तरह की प्रेडिक्शन होती है जो हम रिसर्च के दौरान लगाते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं किसी प्रॉब्लम में फंस चुकी हूँ, मेरे किसी फ्रेंड ने मुझे बोल दिया कि आप इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए ये वाला रास्ता ट्राई करो या ये वाली ट्रिक्स ट्राई करो, तो ये हाइपोथेसिस होते हैं। उनको भी नहीं पता कि सॉल्यूशन इसका गारंटेड है या नहीं, लेकिन बस वो हमें एक हाइपोथेसिस, एक परिकल्पनिक चीजें बताते हैं कि मे बी यहाँ से आपको आपका सॉल्यूशन मिल जाए, ठीक है। सो हाइपोथेसिस उसको बोलते हैं। रिसर्च में हाइपोथेसिस होना बहुत जरूरी है और अगर हाइपोथेसिस हमारा क्लियर एंड प्रिसाइज होगा तभी हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। वहीं अगर हम लोग नल हाइपोथेसिस की बात करें, नल हाइपोथेसिस को एच जीरो के नाम से जाना जाता है। It means there is no difference between two situations, ठीक है। ये बोलता है कि ए और बी बराबर हैं, इसमें कोई भी डिफरेंस कभी भी नहीं हो सकता, ये होता है नल हाइपोथेसिस, ठीक है। ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को हम क्या बोलते हैं, सब्सटेंटिव रिसर्च हाइपोथेसिस भी बोलते हैं, मूल शोध परिकल्पना भी इसको बोलते हैं। एंड इसका सिंबल होता है एच ए और एच वन, ठीक है। सो ये मैंने आपको इसका इंट्रोडक्शन बता दिया। इसमें ये कहा जाता है कि दो, दो फिनोमेना या दो चीजों के बीच में डिफरेंस हमेशा होता है। सो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है और दूसरी स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट है, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं होता कि जब नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देते हैं तो बीटा टेस्टिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं, ना कि अल्फा के, ऐसा कुछ भी नहीं होता। टेस्टिंग कौन सी करनी है, एरर कौन सा चेक करना है, वो डिपेंड करता है सिचुएशन पे और हाइपोथेसिस पे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following research forms aims primarily at putting to use the theoretical advances with an eye on exploring the potential for generalizability. So इसका करेक्ट आंसर है option number 4, that is applied research. So applied research क्या होता है, जिसमें ये हमें स्पेसिफिक प्रॉब्लम का इमीडिएट सॉल्यूशन प्रोवाइड करने में मदद करता है, इनोवेटिव सॉल्यूशन भी ये हमें देता है। इंस्टेंट के साथ साथ इनोवेटिव सॉल्यूशन भी ये हमें देता है, यानी कि कोई प्रॉब्लम में अगर हम फंस चुके हैं, उसका इमीडिएट सॉल्यूशन चाहिए, इमीडिएटली उसको अप्लाई करना है, then we can use applied research, ठीक है। इसको हम साइंटिफिक रिसर्च की कैटेगरी में भी काउंट करते हैं।
Next question is, in which of the following there is considerable scope for violation of research ethics? So research ethics का उल्लंघन करने की सबसे ज्यादा गुंजाइश इनमें से किसकी होती है? सो, सबसे पहले Data Interpretation की होती है, उसके बाद reporting of research result and research ethics using research tools prepared by others. So देखो, सबसे पहले ऑप्शन नंबर डी से हम बात करते हैं, रिसर्च की नैतिकताएं। अब हर काम करने के कुछ रूल्स होते हैं, तो सबसे पहला जो रूल को तोड़ते हैं वो यहाँ पर तोड़ा जाता है कि जब हम रिसर्च के रिजल्ट को रिपोर्ट में लिख रहे होते हैं। मान लीजिए रिपोर्ट में कहा गया है कि 5.80 डेटा आपका मिनिमम एक लेवल पर होना चाहिए, लेकिन हमारा डेटा अगर 5.78 आ जाता है तो पहला, पहली नैतिकता को हम यहाँ पे डिस्टर्ब करते हैं, उसका उल्लंघन पहला यहाँ पर करते हैं। ठीक है, इसमें हमने क्या कर दिया, इसमें हमने सेवन पॉइंट फाइव पॉइंट सेवन एट की जगह एट जीरो कर दिया कि इतने में से कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन रिसर्च के एथिक्स बोलते हैं कि जो डेटा आपका आया है, जो रिजल्ट्स आपके आए हैं, उसको एज इट इज रखिए, उसका 0.1% भी नहीं यहाँ वहां करना है। ठीक है, इसके अलावा रिसर्च टूल्स अगर कोई और यूज कर रहा है तो वहां पर भी अगर रिजल्ट्स थोड़ा सा ऊपर नीचे होते हैं तो उधर भी रिसर्च एथिक्स का वायलेशन करना पड़ता है। डेटा को जब इंटरप्रेट करते हैं तो इसमें ऑनेस्टी की थोड़ी सी कमी रहती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which method of research the independent variable is manipulated to observe and measure its effect on dependent variable. So कौन सा वो रिसर्च का मेथड है जिसमें स्वतंत्र चर का निरीक्षण करने और अनिश्चर सर चर पर इसके प्रभाव को मापने के लिए हेर फेर किया जाता है? तो ये होता है आपका एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। ठीक है, इसको साइंटिफिक रिसर्च जो वैज्ञानिक विधि होती है, ठीक है, वैज्ञानिक विधि के साथ इसको कंडक्ट किया जाता है। इसमें वेरिएबल के टू सेट्स होते हैं, वेरिएबल के टू सेट्स इसमें होते हैं। The first set acts as a constant, ठीक है, एक सेट जो है वो कांस्टेंट होता है, फिक्स रहता है एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पर, which you use to measure the difference differences of the second set. Okay, already detail में हम ये सब चीजों को डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है, in a research project using triangulation approach, which of the following can form part of investigation on studying parental participation, attitude and problems. So triangulation क्या होता है? Triangulation refers to the use of multiple methods of data source in, source in qualitative research. So जब भी क्वालिटेटिव रिसर्च में हम लोग बहुत सारे तरीकों को या फिर बहुत सारे डेटा के सोर्सेज को यूज करते हैं एक साथ, उसको ट्रायंगुलेशन कहा जाता है। ठीक है, it also has been viewed as qualitative research strategy. जैसे कि मैंने बताया क्वालिटेटिव रिसर्च स्ट्रेटेजी के अंदर ही इसको हमेशा हम लोग यूज करते हैं। सो करेक्ट आंसर यहाँ पर है option number 4, that is interview, observation and focused group discussion. So ये इसके करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है।
Qualitative research paradigm emphasizes participant perspectives and uses empirico inductive approach. और स्टेटमेंट दो बोलती है, एक ही अनुसंधान परियोजना में गुणवत्ता, गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों शोध प्रतिमानों का उपयोग करना ना तो संभव है और ना ही वांछनीय है। तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो इसमें से पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, दूसरी बिल्कुल गलत है। सो, अगर हम यहाँ पे पार्टिसिपेशन पर्सपेक्टिव्स की बात करें, so participation perspectives, okay, so ठीक है, ये क्या होते हैं, क्वालिटेटिव रिसर्च पैराडाइम जो है participant perspectives and use of empirico inductive approach को हमेशा यूज करती है। ये एज इट इज स्टेटमेंट है। कभी भी अगर आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में क्वालिटेटिव रिसर्च पैराडाइम्स की अगर बात करते हो तो वहां पर ये आपको चीज नजर आएगी। एंड ये हमेशा किस पे फोकस करता है, गुणात्मक अनुसंधान प्रतिमान किस पे फोकस करते हैं, ये नेचर ऑफ फिनोमिना पे हमेशा फोकस करते हैं। इस चीज को आपने याद रखना है, ठीक है। एंड इट इस टाइप के जो भी रिसर्चर होते हैं they always want to learn from the participant experience. यहाँ पे जो पार्टिसिपेंट पर्सपेक्टिव बोला गया है, यही इसका मतलब है कि जो आपके पार्टिसिपेंट होते हैं उनके एक्सपीरियंस से, उनके नॉलेज से यहाँ पर ये काफी सारी चीजों को सीखते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the usual sequence of steps in the scientific method. So वैज्ञानिक पद्धति में चरणों का सामान्य क्रम क्या है? सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर felt need which is creating the problem. देखो दिस, आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्रिकी किया गया है। एक्चुअल में मैंने आपको हमेशा बहुत बार बताया है कि हमेशा सबसे पहले प्रॉब्लम जनरेशन होता है। प्रॉब्लम होगा तभी तो रिसर्च करोगे, क्योंकि आपको उसका सॉल्यूशन चाहिए होगा, ठीक है। सो सबसे पहले problem formulation, that is creating the problem. Then आ जाता है identifying the difficulty and problem statement formulation, hypothesis making by identifying the variable. उसके बाद है collection of data using appropriate research tool, और लास्ट में आता है डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन, ठीक है। सो देखो यहाँ पर तो कंफ्यूज तब भी स्टूडेंट्स होते हैं कि साइंटिफिक मेथड बोल दिया और स्टेटमेंट्स को थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए बढ़ा दिया गया। एक्चुअल में चीजें यही होती हैं कि साइंटिफिक मेथड में सबसे पहले आता है आस्किंग द क्वेश्चंस, सबसे पहले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसके बाद बैकग्राउंड रिसर्च की जाती है, उसके बाद यहाँ पर हाइपोथेसिस फॉर्मुलेशन होता है, ठीक है। हाइपोथेसिस फॉर्मुलेशन के बाद हाइपोथेसिस को टेस्ट किया जाता है, हाइपोथेसिस को टेस्ट किया जाता है और उसके बाद यहाँ पर डेटा को एनालाइज किया जाता है, डेटा का एनालिसिस होता है। तो ये पाँच स्टेप्स होते हैं साइंटिफिक रिसर्च के। अगला क्वेश्चन है what are the characteristic के features of quantitative research paradigm. So देखो क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव रिसर्च पैराडाइम से बहुत क्वेश्चंस आते हैं। सो करेक्ट आंसर है ये एक हाइपोथेटिक और डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट होता है। It lays stress on generalization to the population characteristics and it emphasizes numeric data from a large number of people. So ये इसके रिगार्ड में बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट्स हैं। अगला क्वेश्चन है identify sampling procedures in which units are chosen given an equal and independent chances. So वो कौन सा सैम्पलिंग का अप्रोच है जिसमें कि सबको इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस दिया जाता है सिलेक्शन का। तो देखो आपको पता होना चाहिए सैम्पलिंग के दो प्रकार होते हैं, probability sampling and non-probability sampling. So probability sampling where all the elements in the population have opportunity of being included in the sample. आपको पता है प्रोबेबिलिटी में सबको बराबर का अधिकार होता है, सिलेक्शन का पूरा सब में चांसेस होते हैं। नॉन प्रोबेबिलिटी में नहीं होता, एक क्राइटेरिया होता है, सो जो उस क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करेगा उसका ही इसमें सिलेक्शन होता है। सो, ये वाला जो है क्वेश्चन में जो पूछा गया है ये प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग नहीं है, ये नॉन प्रोबेबिलिटी है, equal and independence chance. So इसमें देखो कौन कौन से है, इसमें है पहला आपका dimensional sampling, random sampling and systematic sampling. ठीक है, सो ये आप लोगों का प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, अब मुझे मैंने आप लोगों को एक होमवर्क क्वेश्चन दे दिया कि बताइए प्रोबेबिलिटी और नॉन प्रोबेबिलिटी, तो मैंने आपको बता दिया, इस पे डिटेल्ड वीडियो है, आपने वो अभी तक देखी है कि नहीं देखी है। इसमें से एक से दो क्वेश्चंस श्योर आएँगे। एंड आप लोगों ने जो रिक्वेस्ट मुझे की है कि यूनिवर्सिटीज पे वीडियो मैं लेकर आऊँ, तो जरूर आपकी रिक्वेस्ट मैं पूरा करूँगी। कल मैं कोशिश करूँगी कि जितनी भी एंशिएंट इंडियन यूनिवर्सिटीज हैं उन पे वीडियोस लेकर आऊँ। तब तक आप मुझे ये बताइए कि सैम्पलिंग पे वीडियो आपने देखी है या नहीं, क्योंकि इसमें से जरूर क्वेश्चन आएगा और बहुत ईजी एंड स्कोरिंग टॉपिक ये रिसर्च में आ जाता है। ठीक है, रिसर्च के जो स्टेप्स होते हैं उसी के अंदर ये सैम्पलिंग का प्रोसेस भी होता है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट और डिटेल्ड टॉपिक है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a university teacher plans to study the performance of students in implementing specific projects in terms of their creativity level. So इसमें कौन सा रिसर्च का मेथड यूज हुआ है? सो इसमें एक्स पोस्ट फैक्टो हुआ है। एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड क्या होता है? कुछ आ, कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है, उसके बाद हमें पता चलता है कि प्रॉब्लम हुई है, तो उसके बाद फिर रिसर्च की जाती है। ठीक है, इंसिडेंट होने के बाद यहाँ पर रिसर्च को शुरू किया जाता है। It is a kind of research in which the researcher predicts the possible causes behind an effect that has already occurred. तो उसके बाद एक बार इंसिडेंट हो गया, उसके बाद चेक करेंगे कि ये क्यों हुआ था। उसका सॉल्यूशन तो चलो ढूंढना ही होता है, लेकिन उसके बाद देखेंगे कि ये हुआ क्या, क्यों था, इसका कारण क्या था। ओके,
Paper 1 के साथ साथ पेपर 2 प्रिपरेशन पर भी फोकस कीजिएगा। एग्जाम ओरिएंटेड वे में कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें आपको Full Syllabus नोट्स और एमसीक्यूज मिलेंगे। इसमें आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देते हैं, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको मदद करता है, बल्कि इसके बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, इसमें से अपना पेपर 2 सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है 1280 रुपए। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जब तक एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता, इंटरव्यू क्लियर नहीं हो जाता, तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.